बागेशर धाम के पीठा धीशर पंडित धीरेंद्र कृष्ण सास्त्री को लिकर जबलपूर हाई कोट का एक बड़ा फैसला सामने आया है जबलपूर हाई कोट ने उन सभी सोसल मीडिया कंपनियों को निर्देश दिये हैं कि धीरेंद्र सास्त्री से समंधित बिवादास्पत वीडियो को हटाये जाए दरसल गोटे गाउ निवासी धीरेंद्र कृष्ण सास्त्री महराज के अनुयाई रंजीत पटेल ने हाई कोट में याचिका दायर कर आरोप लगाया कि सोसल मीडिया पर बिना जाच परके धीरेंद्र कृष्ण सास्त्री महराज के खिलाफ वीडियो प्रचारत किये जा रह कि पूरविधायक आर्डी प्रजापती की विबादित टिपड़ी के कंटेंट्स सोसल मीडिया पर लगातार वाइरल हो रहे हैं जबकि नियम के मताबिक बिना जाचे परके कोई भी वीडियो सोसल मीडिया पर प्रचारित नहीं किया जाना चाहिए इस तरह की वीडियो से उन कंटेंट चलाए जा रहे हैं मानी हाई कोट ने याजिका में उठाए मुद्दो को गंभीता से लेते हुए तमाम सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म जिसमें यूटूब फेस्बुक ट्वीटर आदी मीडिया प्लेटफॉर्म को विबादित वीडियो हटाने का निर्देश दि इन्होंने अपने जो गुरू माना है वो आचारे धीरेंद के शास्त्री बागिश वरधाम के जो प्रमुक संथ हैं उनको माना है उनका एक कहना है कि तमाम ऐसे समाचार रूपी माटीरियल यूट्यूब और फेस्बुक पे वाइरल हैं ट्विटर पे वाइरल हैं जिसमें इसकंद पुरान गुरु गीता का व्यू लेकिया गया है इसके अलावा तैतरे उपनिशत के भाग अपुल लेकिया गया जिसमें यह माना गया है कि गुरू जो है वो एश्वर है और सनातन धर्म में इस्वर अवतार जो है वो विश्णु भगवान के होते हैं तो राम अन्य व्यक्ति के द्वारा कोई ऐसे आरोप लगा जा रहे हैं अनरगल बाते की जा रही हैं तो वह अपने धर्म से दूर जाने की सिति मजबूर होता है कि उस अपने धर्म को छोड़े सम्विधान में अनुचे 25 में कहा गया है कि व्यक्ति जिस धर्म को चाहे उस धर्म को फालो करें और कोई उससे मजबूर नहीं कर सकता है दबाव नहीं दे सकता है कि वह अपने धर्म से दूर जाए ऐसी स्थितिय में मान्यू चनाहले ने कल उस मुकदमे पर सुनवाई करते ह जारी करने के साथ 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 यूट्यूब ट्विटर फेस्बुक और जो पांच अलग इलेक्ट्रोनिक प्लाटफॉर्म है उनको डिजिटल प्लाटफॉर्म है उनको मना किया है कि वे संत श्री भाग इश्वर धाम के विशह में इस प्रकार के कोई अनर्गल माटीरियल को हटाएं इसकी जाच करें जाच करने के बाद ही लगाएं कि समय सीमा भी इसके लिए लगाएं दो सब्सक्राइब के लिए